Ramlakhan Singh Yadav college Aurangabad Bihar, जो 2021 से 24 सेशन के लिए मैंने पहले ही वीडियो बनाया था, जो जिसमें बताया था मैंने पेमेंट के बारे में, पेमेंट कितना कितना लग रहा है, डॉक्यूमेंट क्या क्या लग रहा है। तो इसमें आपको मैं दिखाने वाला हूँ online admission करके, जो part-2 में एडमिशन करना होगा जिनको, जो 21 से 24 सेशन वाले होंगे उन सभी के यहाँ पर कंप्लीट प्रोसेस में दिखाने वाला हूँ एडमिशन करके कि कैसे आपको एडमिशन होगा। वीडियो, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, सभी फ्रेंड को शेयर जरूर कर दीजिएगा। मन में किसी भी तरह का सवाल आएगा तो कमेंट करके पूछ लीजिएगा। और ऑनलाइन कराना हो तो WhatsApp WhatsApp का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, WhatsApp ज्वाइन करके हमें कांटेक्ट करके अपना ऑनलाइन भी करा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आपको सारा प्रोसेस दिखा देता हूँ किस तरह से आपको online admission लेना है part-2 में। जो यहाँ पर चलिए मैं आपको लिंक टाइप कर देता हूँ। यहाँ पर आपको लिंक में टाइप करना है online dot R L S Y college Aurangabad. Search कर लेंगे ऐसे। सर्च करने के बाद ये वाला पेज ओपन होगा, इसको ओपन कर लीजिएगा। मैं आपको मोबाइल से करके दिखा रहा हूँ, सभी के पास, अ, मोबाइल होते हैं, इसलिए मोबाइल से आप कीजिएगा, आपको पैसा नहीं खर्च होगा, आपको बिल्कुल आसान से फ्री में आप कर सकते हैं घर बैठे। ओके, केवल जो भी चार्ज इसका कटता है वही चार्ज केवल कटेगा, आपको ऑनलाइन कराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा कहीं दूसरी जगह, आप खुद से ऑनलाइन कर लीजिएगा। लेकिन हाँ, डॉक्यूमेंट सही सही से डालिएगा और डॉक्यूमेंट के अनुसार जो, अ, डिटेल्स होगा उसी के अनुसार डालिएगा। मैं यहाँ पर सारा डिटेल बताऊँगा कैसे आपको डॉक्यूमेंट कहाँ पर डालना है। यहाँ 3 डॉट दिया है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर लिखा है online admission पोर्टल, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। पोर्टल इस तरह से ओपन हो जाएगा। देखिए ये पोर्टल है, ये वाला पोर्टल अगर जिस जिन्हें भी दिखाई देता है, ठीक है, जो भी कॉलेज होगा, जैसे A N S college Nabinagar हो गया, डी एन कॉलेज दाऊदनगर हो गया, और R L S Y college Aurangabad हो गया, और भी gaya college gaya का, इन सभी का इसी तरह से पोर्टल है। ओके, तो सभी का एडमिशन में यही प्रोसेस होगा, यही, अ, डॉक्यूमेंट लगेगा और इसी तरह से होगा। ओके, तो आप किसी भी डॉक्यूमेंट को आप, अ, स्कैन करके रख लीजिएगा, जैसे फ़ोटो, सिग्नेचर, part-1 का एडमिट कार्ड और part-1 का एडमिशन रसीद। ओके, इतना सारा डॉक्यूमेंट को आपको स्कैन करके रख लेना है। चलिए यहाँ पर आपको एडमिशन लेना है। डिग्री एडमिशन का सेक्शन, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करते ही आपको जो part-1 का जो, अ, एडमिशन रसीद होगा उसको आप रख लीजिएगा अपने पास। ओके, यहाँ पर लिखा हुआ है admission will be close, uh, 5 P M, यानी 5 बजे के बाद अब इसका एडमिशन क्लोज हो जाता है, यानी कि 5 बजे के बाद जो, अ, एडमिशन वाला जो है वो क्लोज हो जाता है। उसके लिए यहाँ पर आपको वेट कर लेना होगा, यानी कि मॉर्निंग टाइम में करना होगा। चलिए इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करते ही पेज ओपन होगा इस तरह से। यहाँ पर आपको क्लिक है टू अलॉटमेंट दिस कॉलेज, यानी रेफरेंस नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर लिखा हुआ है, या यूनिक रेफरेंस नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे part-2, part-2 में यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर सर्च करना हुआ। यहाँ पर देखिए रजिस्ट्रेशन नंबर वो होता है, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एडमिशन वाला रसीद पर मिलेगा, जो एडमिशन हुआ होगा उसी वाला रसीद पर आपको मिलेगा। या तो रजिस्ट्रेशन नंबर जो होगा, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको part-1 का एडमिट कार्ड पर अवेलेबल होगा, जहां से आप इसको फिलअप कर लीजिएगा। मेरे पास यहाँ पर रेफरेंस नंबर है, जो एडमिशन हुआ तो उसके जो फोटो होता है, फोटो जस्ट ऊपर में होता है, अ, 21 जे से स्टार्टिंग होगा, इस तरह से होगा। तो यहाँ पर चलिए मैं यहाँ पर पेस्ट कर लेता हूँ।
पेस्ट करने के बाद इस तरह से देखेगा, यहाँ पर सर्च का सेक्शन, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करते ही पेज ओपन हो जाएगा, जो आपको इस तरह से पेज देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक यूनिक नंबर जो होता है यही होता है, name, father name, mobile number इनका नहीं डाला हुआ, ईमेल भी नहीं डाला हुआ इनका। यहाँ पर प्रोग्राम चूज कर लेना है, यहाँ से बीएससी है इनका, जो भी होगा आपका एक ही प्रोग्राम यहाँ पर शो करेगा। जैसे बीए होगा तो बीए केवल शो करेगा, बीएससी होगा तो केवल बीएससी शो करेगा। ओके, इसके बाद क्लिक here for admission वाला सेक्शन पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है ऑनर्स पेपर भी, ऑनर्स पेपर जो होगा आपका वही केवल शो करेगा। ओके, तो चलिए यहाँ पर फिर से मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक here वाला एडमिशन वाला पर, इस पर क्लिक करते ही आपको पेज ओपन हो जाएगा, जो आपको डिटेल्स को आपको फिलअप करना होगा, जो इस तरह से होगा। जैसे यहाँ पर यूनिवर्सिटी रजिस्ट्रेशन नंबर, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपको एडमिट कार्ड पर मिलेगा, जो आपको जो कॉलेज होगा उसी कॉलेज का रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ ईयर भी डालना होगा, जैसे मान लो ट्वेंटी वन जे ये जो भी होगा और साथ में 2020 लिखा होगा या 2021 लिखा होगा या 2022 जो भी लिखा होगा, हाइफन करके आपको 2021 से 22 जो भी दिया होगा उसको आपको फिलअप कर लेना होगा। यूनिवर्सिटी रोल नंबर यानी जो एडमिट कार्ड पर रोल नंबर होगा वही रोल नंबर यहाँ पर फिलअप करना है। इसके बाद नीचे आता है यहाँ पर कॉलेज रोल नंबर, तो कॉलेज का रोल नंबर जो आपको एडमिशन रसीद हुआ होगा ना, रसीद जो part-1 का रसीद होगा ना, उसी पर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा एडमिशन रसीद, एडमिशन यहाँ पर कॉलेज रोल नंबर, तो एडमिशन वाला रसीद पर से डाल लीजिएगा। यहाँ पर नाम स्टूडेंट का, स्टूडेंट के पिताजी का नाम रहेगा, स्टूडेंट का नाम यहाँ पर चेंज नहीं होगा। फादर नेम में गलत होगा तो यहाँ पर सुधार कर लीजिएगा, माता जी का नाम गलत होगा तो सुधार कर लीजिएगा, माता जी का नाम यहाँ पर फिलअप कर लीजिएगा। डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर जो है, डेट ऑफ बर्थ आप इस कैलेंडर के अनुसार यहाँ पर चूज कर लीजिएगा, जो भी आपका कैलेंडर होगा उसके अनुसार चूज कर लीजिएगा। ओके, यहाँ पर लिंक सिलेक्ट कर लीजिएगा जो आपका होगा। ओके, यहाँ पर ईबीसी सर्टिफिकेट यानी जो ईबीसी के अंतर्गत यानी बीसी वन के अंतर्गत आते होंगे या एससी एसटी जो होंगे उनके लिए यहाँ पर आपको कास्ट सर्टिफिकेट आपको डालना होगा, जो यहाँ पर लगाना है। इसके बाद यहाँ पर रिलीजन यानी धर्म सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आप धर्म होंगे। इसके बाद यहाँ पर आधार नंबर का आपको फिलअप कर लेना है। ओके, आधार नंबर फिलअप करने के बाद यहाँ पर डिसेबिलिटी कैटेगरी यहाँ चूज कर लेना है। तो यहाँ पर अगर डिसेबिलिटी होंगे तो यस कीजिए, इसमें चूज कीजिएगा, अगर नहीं हो तो नोट एप्लीकेबल पर क्लिक कर लीजिएगा। यहाँ पर अपना एड्रेस पूरा भर लीजिए, जैसे village, post, police station, district यहाँ पर डाल लीजिएगा। यहाँ पर स्टेट का नाम सेलेक्ट कर लीजिएगा, जो भी स्टेट आपका होगा। डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ पर टाइप कीजिएगा, पिन कोड यहाँ पर टाइप कर लीजिएगा, मोबाइल नंबर यहाँ पर डाल लीजिएगा, जो आपका मोबाइल नंबर चालू होगा वही मोबाइल नंबर डालिएगा, ईमेल आईडी जो चालू होगा वही ईमेल आईडी डालिएगा, जो आपके पास आईडी पासवर्ड पता हो, जो आपको ओपन होता होगा। ओके, इसके बाद यहाँ पर डिग्री का यहाँ पर जो आपका एडमिशन हुआ है वही आपको यहाँ पर कुछ सिलेक्ट नहीं करना है, कुछ भी नहीं करना है। यहाँ पर सब्सिडरी पेपर सेलेक्ट करना है, जो भी सब्सिडी इसमें होता है, तो यहाँ पर सब्सिडी अपने अनुसार सेलेक्ट कर लीजिएगा। जो आपका part-1 में होगा ना वही सब्सिडी आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इस तरह से आया तो कोई इशू नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से आप अपना सेलेक्ट कर लीजिएगा। ओके, इस तरह से जो आपको एडमिट कार्ड होगा उसी पर यहाँ सब्सिडी भी दिया होगा, उसी को आंसर यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी यहाँ पर। और कंपोजिशन में यहाँ पर हिंदी कंपोजिशन या 100 नंबर का रखना चाहते हैं या 50-50 का रखना चाहते हैं, यहाँ पर हिंदी इंग्लिश दिया हुआ है तो यहाँ से आप चूज कर सकते हैं। जैसे 100 नंबर का रखना चाहते हो तो 100 पर क्लिक करूँगा।
यहाँ पर अपलोड पार्ट वन स्लिप, यानी पार्ट वन का जो एडमिशन स्लिप है ना, उसी को यहाँ पर अपलोड कर लेना है, जेपीजी फॉर्मेट में या पीडीएफ, कोई भी फॉर्मेट चलेगा। ओके, यहाँ पर अपलोड पार्ट वन मार्कशीट या एडमिट कार्ड, अगर मार्कशीट आपके पास होगा तो डालिएगा, नहीं तो आप एडमिट कार्ड को यहाँ पर अपलोड कर दीजिएगा, कोई इशू नहीं है। ओके, अब यही बात आता है कि अब जब मेरा यहाँ पर मार्कशीट क्या, मार्कशीट का यहाँ रोल नंबर क्या डालें, मार्क्स क्या डालेंगे, तो देखिए यहाँ पर लिखा नोट में put marks zero if result is awaiting, यानी कि आपका रिजल्ट अगर वेटिंग में है, अभी आपका नहीं निकला है, तो आप जीरो यहाँ पर डाल के निकल सकते हैं, आप जीरो डाल दीजिएगा। ओके, अब आती है बात यहाँ पर अपलोड डॉक्यूमेंट का। यहाँ पर डॉक्यूमेंट में आपको फोटो फोटो ऊपर वाला में अपलोड कर लेना है, यहाँ पर सिग्नेचर अपलोड कर लेना है, यहाँ चूज फाइल पर क्लिक करके इस तरह से। ओके, यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक कीजिए, यहाँ पर अपलोड करने का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर नीचे आइएगा, डिक्लेरेशन यहाँ क्लिक कीजिएगा, सबमिट कर लीजिएगा। ओके, इतना करने के बाद आपका सारा डिटेल कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर सबमिट करने के बाद यहाँ पर प्रीव्यू एक बार मिलाने के लिए आएगा। प्रीव्यू मिलाने के बाद आप आपको क्या करना है, उसके बाद डेबिट कार्ड, एटीएम ये वगैरह जो भी होगा उसको चूज कर लेना होगा। चूज करने के बाद यहाँ पर देखिए एक बात मैं ध्यान देता हूँ, ध्यान दीजिए आप कि यहाँ पर जो भी पेमेंट यहाँ इस वाले कॉलेज को होगा, इस कॉलेज का यहाँ पर एडमिशन केवल यूपीआई गेटवे माध्यम से हो रहा है। तो यूपीआई गेटवे चूज कीजिए, अनफाइनाइड पेमेंट, उस पर क्लिक कीजिएगा, आपको क्यूआर कोड स्कैन करने का ऑप्शन आएगा। क्यूआर कोड स्कैन करके अपना पेमेंट कर लीजिएगा। अगर मोबाइल से कर रहे होंगे तो अगर इसी मोबाइल में सोच रहे हैं कि इसी मोबाइल में कैसे करेंगे, तो क्या कीजिएगा, जब क्यूआर कोड आएगा स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, फ़ोनपे पेटीएम जो भी ओपन कीजिएगा वहाँ से गैलरी चूज कीजिएगा, वहाँ से जो क्यूआर कोड स्क्रीनशॉट किया उसी वाला क्यूआर कोड चूज करके पेमेंट कर दीजिएगा। कॉलेज का नाम लिखाएगा, इसके बाद इस वाला पोर्टल पर आइएगा, वहाँ सक्सेस हो जाने के बाद तो यहाँ पर आपका पेमेंट हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो जाएगा, आप प्रिंट निकाल सकते हैं। तो इस तरह से अपना प्रिंट कर सकते हैं एडमिशन स्लिप को। और एडमिशन इसी तरह से लेने के बाद आपको कॉलेज में जाकर ज़रूर वेरीफाई करा लेना है। वेरीफाई नहीं कराइए तो आपका एडमिशन वेटिंग में रह जाएगा, आपका रद्द भी हो सकता है। इसलिए आप अपना डॉक्यूमेंट को सारा कंप्लीट करके अपना वेरिफिकेशन करा लीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, सभी फ्रेंड को शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए इनका भी मैं सब डिटेल कंप्लीट करके दिखा देता, यहाँ से मैंने कंप्लीट जानकारी दे ही दिया है। यहाँ पर प्रिंट तक करके दिखाता है, लेकिन प्रिंट तक इसलिए नहीं करके दिखाया क्योंकि इन, इन, इन्होंने डॉक्यूमेंट मेरे पास केवल रेफरेंस नंबर ही भेजा था, और यहाँ पर जो एडमिशन स्लिप होता है, पार्ट वन का मार्कशीट होता है, ये सब नहीं भेजे हैं, या एडमिट कार्ड नहीं भेजे, इसलिए मैं इनका यहाँ तक ही बता रहा हूँ। आप इस तरह से बिल्कुल कीजिएगा, आपको कहीं भी इशू नहीं आएगा। कहीं भी इशू आएगा तो वेटिंग कॉन्टैक्ट कीजिएगा, मैं व्हाट्सएप से या तो कमेंट कीजिएगा, मैं आपको जल्द ही रिप्लाई देने का कोशिश करूँगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।